नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर सुप्रहत्ता और आप सभी का फिर से एक बार बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ अपने इस यूटूब चैनल होमियोकेट टिप्स पे दोस्तों आज इस वीडियो में हम लोग पीनिस में बलड फ्लो बढ़ाने वाली तीन सर्वसेश्ट होमोपैथिक मेडिसिन के बारे में जानने वाले हैं दोस्तों जब तक आपका लिंग में blood supply properly ना आ रहा हो तब तक आपको अपना लिंग में properly erection देखने को नहीं मिलेगी संभोग के दोरान और लिंग में blood flow सिर्फ आना ही नहीं है बलकि वहाँ पे आकर sustain भी करना है वहाँ blood को रुकना भी है और ये तभी हो सकता है जब आपका genitalia में blood flow का कोई कमी ना रहे और इस वीडियो में मैं जिन medicines का नाम बताता हूँ और उसे लेने का जो तरीका में बताता हूँ अगर आप उसी तरह से इन medicines को इस्तमाल करेंगे तो फिर आपका link की अंदर blood supply तीन गुना बढ़ जाएगी तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते है लेकिन उससे पहले आप सभी से एक request है कि अगर आप लोगों ने अभी तक हमारा इस YouTube चैनल होमियो कैट टिप्स को सस्क्राइब नहीं किया है तो फिर आप लोग जल्द से जल्द इस चैनल को सस्क्राइब करें और उसका बगल में जो बैल आइकन है उसको भी जरूर से दबाईए तो दोस्तों आप लोगों में से बहुत लोगों का हमें message देखने को मिलता है YouTube पे WhatsApp पे email पे कि सर हमारा link में blood supply की कमी है properly erection हमें नहीं हो पाता है तो कोई एक ऐसी medicine का नाम आप बता दीजिए जिसे 7 करने से हमारा link में blood supply की जो problem है ये ठीक हो जाए तो आप लोग नोट डाउन करते चलिए जो पहला medicine का नाम है उसका नाम है Sidonia Valgaris Mother Tincture तो दोस्तों Sidonia Valgaris के बार में मेरे ख्याद से आप लोगों में से बहुत लोग जानते ही होंगे और मेरे ख्याद से आप लोग इसको इसको इस्तमाल भी कर रहे होंगे तो आप लोगों के अगर लिंग की जो नसे है वहाँ अगर एक्सेसिब हस्त मैथुन करने के कारण वो अगर इंजोड हो जाए वो अगर दब जाए या फिर वो कुचल जाए और इसके इलाव अगर किसी पूरुस में टेस्टोस्टेरोन हॉर्मोन जो की मेल सेक्स्वल हॉर्मोन होती है वो आपका लिंग की अंधर ब्लड़फ्लोओ को तेजी के साथ एगदम थ्रे टाइम्स को ठिक करता है अब साइड़ोन य वल्यजिसको लेने का तरीका में आप लोगों को बता देता हूं ये आप लोग सुन लिजिए साइड़ोन यवलगर armour में लेकर आना है इसका 3200 वाने मे आपको लेकर नहीं आना है इस बात को एकदम क्लियर कर लिजे बहुत लोग जो है इसको 30-200 में इस्तमाल कर रहे हैं तो आपको ऐसा नहीं करना है आपको साइडोनिया वल्गरिस का मदर टिंचर लेकर आना है यानि जिस मेडिसिन का नाम है यानि पे क्यों लिखा हुआ हो फिर भी मैं आप लोगों के लिए मेडिसिन का पिक्चेर लगा देता हूँ आप लोग उसको देख लीजिए तो साइडो निया वल्गरिस मदर टिंचर का पंद्रा बूंद आपको सुभे लेना है और पंद्रा बूंद आपको साम को लेना है और यह उसके तरह काम करती है यह आपकी अंदर नाय्ट्रिक ऑक्साइड की लेवल को बढ़ा कर आपका आर्ट्रीस को रिडाक्स करती है ताकि ब्लड का फ्लोक काफी हद तक फास्ट हो सके और इसलिए पूराने जमाने के जो होमियोपैट्स थे वो लोग जिन्सिंग को होमिय स्ट्रोमेपैथिक व्यागरा ही कहा करते थे और जिन्सिंग मदर टिंचर को आपको दोफेर और रात को लेना है दोफेर के लंच के बाद आपको एक बार लेना है पंद्रा बूंद हापकाब या फिर एक कब नॉर्मल वाटर में मिला कर तो साइडों ने वलगरिस मदर टि ले करता है और जिस दवा का नाम है अर्जेंटम नाइट्रिकम और इस दवा का सबसे अच्छा असर हमारा दिमाग पर होता है अब यहाँ पर एक चीश समझने वाली है वो यह है कि हम लोग सुवे से साम तक जो भी काम करते है चोटा से चोटा बड़ा से बड़ा जो भी हम हम लोग काम करते है उसकान को करने की जो और हम लोग को मिलता है वो हमारा दिमाग से मिलता है हमारा ब्रे करते है या फिर हमारा सरीर का अंधर जो कुछ भी internal activity होता है वो brain है जो कि उपर से बैट कर वो signal दे रहा होता है वो order दे रहा होता है ये काम करने के लिए तो similarly link की अंधर blood flow को बढ़ाने की signal अगर सही से हमारा दिमाग से अगर पूरुसों का जननंग तक नहीं पहुँचेगा तो तब तक आपका link की अंधर blood supply बढ़ेगी नहीं और as a result आपको properly erection भी नहीं आएगा तो ये urgentum nitricum ऐसी दवा है जो कि आपको मांसिक लेवल से आपका नापून सकता को ठीक करेगी आपके link की अंधर blood flow को बढ़ाएगी और urgentum nitricum को आपको 6 potency में लेना है 6 potency में आपको directly डाल सकते है कोई problem नहीं होगी और इन सभी दबाओ को जैसे करके हमने आपको लेने के लिए बताया है ऐसा करके आपको कम से कम 3 मेहना continue आपको हर दिन इस्तमाल करना पड़ेगा और जैसे जैसे इन medicines को लेते हुए 2-3 हफता हो जाते है आप अपना अंधर काफी हद तक changes द हो रहा है इसके इलावा एक opposite sex के पती आपका अंधर attraction भी आना start हो जाएगा और आपका लिंग जो छोटा हो चुका है जो सिकुड़ चुका है उसमें भी काफी हद तक आपको improvement देखने को मिल जाएंगे तो ये तीन सर्वसे स्ठोमेपाथिक medicine है लिंग में blood flow को बढ़ाने क लेकिन ये तीन सर्वसे स्ठोमेपाथिक medicine का नाम हमने आपको बताया और उसको लेने का तरीका भी हमने आपको बताया तो दोस्तों ये वीडियो आप लोगों कैसी लगी आप लोग मुझे comment section में comment करके बताईए और इसके regarding अगर आपको मुझे से और कुछ जानकरी visit get instant feedback आपको देखने को मिलेंगे जो लोग हम से से treatment लिये हैए वो लोग treatment लेने के बाद कितना अपने आपको satisfied कर रहे הי akut क्योंकि पूरी YouTube में एक मात्र हमारा ही AU करता है पेस Frisaka डाला करता है कि पेसेंट का पहले दिगने में कैसा था और आपधर किसेंट ह हमोपाथिक ट्रीट्मेंट कराने के बाद कितना satisfied है, क्या बोल रहे है ये भी आपको हमारा ही channel का उपर देखने को मिलेंगे और कोई channel नहीं है YouTube पे जो कि आपको इस तरह का reviews और feedback डाला करता है तो उन वीडियोस को भी आप लोग जरूर देखिए ताकि आप लोगों को homopathy को लेकर एक trust build हो तो दोस्तों मैं वीडियो को यहीं पर end करता हूँ so thank you very much and have a good day